Hello friend, this is Hemant Kumar और आप देख रहे हैं techno hemant. इस Video में हम लोग आपको बताएंगे कि आप किस तरह से यहाँ पर आप train ticket book कर सकते हैं redRail मोबाइल एप्लीकेशन से, ठीक है। और अगर आप यहाँ पर न्यू बुकिंग करते हैं तो यहाँ पर एक्स्ट्रा टेन परसेंट का आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा, ठीक है। किसी अदर वेबसाइट से अगर आप करते हैं तो यहाँ पर आपको डिस्काउंट नहीं मिलता है train ticket book करने में, लेकिन यहाँ पर आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो चलिए Video को स्टार्ट करते हैं। Video को स्टार्ट करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आपने इस Video को लाइक नहीं किया तो इस Video के नीचे आपको लाइक का बटन दिख रहा होगा, उस पर आप क्लिक कर दीजिएगा।
हेमंत इस Video में हम लोग बताने वाले हैं कि अगर आपने यहाँ पर कोई।
और यहाँ पर आपको राइट रेड कलर में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिएगा, जिससे कि आपको सभी Video की नोटिफिकेशन मिल सके। तो दोस्तों यहाँ पर मैं ओपन कर लेता हूँ redRail मोबाइल एप्लीकेशन को। आपको इस Video को डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके अपना अकाउंट क्रिएट कर लीजिएगा। तो ये दिया हुआ है redRail मोबाइल एप्लीकेशन, ठीक है। इसको मैंने ओपन कर लिया है। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पर इस तरह से खुल के आ जाएगा। सबसे ऊपर यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है जहाँ से आपको train ticket book करनी है, ठीक है, जहाँ से आपको यात्रा स्टार्ट करनी है। और दूसरा आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है जहाँ पर आपको पहुँचना है, ठीक है, डेस्टिनेशन। और यहाँ पर आपको डेट सेलेक्ट कर लेनी है और सर्च ट्रेन पर आपको क्लिक कर देना है। तो जो भी जितनी भी ट्रेन होंगी वो सारी आ जाएंगी। तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर फिल कर दिया है निजामुद्दीन से, यहाँ पर वीरांगना लक्ष्मीबाई, और यहाँ पर मैं डेट पर क्लिक करके डेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया थर्टी फर्स्ट जुलाई, ओके पर मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर सर्च ट्रेन पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर जितनी भी ट्रेन हैं वो सारी ट्रेन यहाँ पर आ चुकी हैं। तो यहाँ पर जितने टाइम मुझे वहाँ पर देखना है तो वो टाइम मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आप ट्रेन को सिलेक्ट कर सकते हैं अपने टाइम के हिसाब से। जैसे कि आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि ये एक ट्रेन दिया हुआ है और जिसका ट्रेन नंबर ये दिया हुआ है, ट्रेन का नंबर ये दिया हुआ है और यहाँ पर जो आपका टाइमिंग है पाँच पचपन, मतलब पाँच बज के पचपन मिनट पर इवनिंग में हज़रत निज़ामुद्दीन से चलेगी ये ट्रेन। और आपको यहाँ पर वीरांगना लक्ष्मीबाई जो कि झांसी है, यहाँ पर आपको रात को साढ़े ग्यारह बजे के लगभग पहुँचा देगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप इस तरह से सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे कि स्लीपर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो फेयर है वो टू एट्टी रुपीज़ है और वन फिफ्टी एट सीट्स अवेलेबल है। और थर्ड एसी का देखेंगे तो यहाँ पर सेवन थर्टी रुपीज़ है और यहाँ पर टू दो सौ नौ सीट्स अवेलेबल है। तो यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने स्लीपर को सिलेक्ट कर लिया है। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर I C T C user name fill करना होगा। अगर आपने पहले बुकिंग नहीं किया होगा, पहली बार बुकिंग कर रहे होंगे तो यहाँ पर आपको फिल करना होगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर बुकिंग करता रहता हूँ इसलिए यहाँ पर मेरा ऑलरेडी फिल होके आ रहा है। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा नीचे जाऊँगा तो यहाँ पर आपको पैसेंजर डिटेल्स फिल करनी होगी। जैसे कि मैं यहाँ पर बुकिंग किया हूँ इसलिए मेरे यहाँ पर पैसेंजर डिटेल्स सेव है। अगर आप पहली बार होंगे तो ऐड न्यू पैसेंजर्स पर आप क्लिक कर दीजिएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि नेम, एज और यहाँ पर आपका जेंडर मेल फीमेल अदर्स और यहाँ पर नेशनलिटी और यहाँ पर बर्थ प्रेफरेंस सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर लोअर बर्थ, आप middle berth, side upper, side lower और अपर बर्थ, और यहाँ पर ऐड पैसेंजर पर आप क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर पहले से ही सेव है मेरा डिटेल, तो मैं यहाँ पर इसको क्लिक कर देता हूँ। मैंने इसको क्लिक कर दिया है और यहाँ पर अब मैं थोड़ा सा नीचे आऊँगा तो यहाँ पर दोस्तों मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल्स रहेगा। तो इस पर मेरा जो टिकट है या पीएनआर स्टेटस है वो यहाँ पर आ जाएगा। तो नीचे प्रोसीड पर मैं क्लिक कर देता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो टिकट का प्राइस था दो सौ अस्सी रुपये, लेकिन मुझे यहाँ पर जो पे करना है वो तीन सौ सत्रह रुपये पे करना है। तो कैसे, तो आपको क्या करना है कि यहाँ पर व्यू डिटेल्स पर आप क्लिक कर दीजिएगा। तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर देख सकते हैं जो टिकट चार्ज है वो टू एट्टी रुपीज़ है। यहाँ पर एजेंट सर्विस चार्ज बीस रुपये है और I R C T C का चार्ज सत्रह रुपये सत्ताईस सत्तर पैसा है। तो टोटल हो गया तीन सौ सत्रह रुपये सत्तर पैसा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, लेकिन हमको यहाँ पर कुछ ऑफर्स मिल जाएगा। व्यू और अप्लाई ऑफर्स पर आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर दिया हुआ है ऐप ट्वेंटी फाइव, तो अप्लाई पर आप क्लिक कर दीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमको ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का यहाँ पर डिस्काउंट मिल चुका है, ठीक है। और यहाँ पर मेरे redbus के वॉलेट में भी कुछ रुपए यहाँ पर दिया हुआ है। तो जैसे कि टोटल मेरे पास है चार सौ चौवन रुपये है, ठीक है। और तो मैं यहाँ पर बेस फेयर का टेन परसेंट यूज कर सकता हूँ। तो बेस फेयर है ट्वेंटी दो सौ अस्सी रुपये, तो यहाँ पर जो दस परसेंट हो गया ट्वेंटी एट रुपीज़। तो मैं यहाँ पर जो मेरे वॉलेट में चार सौ चौवन रुपये है तो उसका मैं अट्ठाईस रुपये यूज कर सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया। अब मैं यहाँ पर नीचे जाऊँगा तो अब मुझे यहाँ पर जो पे करना है वो मुझे पे करना है दो सौ चौंसठ रुपये सत्तर पैसा, ठीक है। और मैंने यहाँ पर तिरपन रुपये मेरे सेव्ड हो चुके हैं। तो अब मैं यहाँ पर जाऊँगा, आप किसी भी तरीके से पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर फ़ोनपे का ऑप्शन है, add a new U P I I D, कोई new U P I I D से कर सकते हैं या किसी भी कार्ड से कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं फ़ोनपे दिया हुआ तो फ़ोनपे पर मैं क्लिक करके पेमेंट कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पर पे नाउ पर क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर पे करने के लिए आ रहा है तो मैं पे पर क्लिक कर देता हूँ और मुझे यहाँ पर U P I pin fill करना है। और दोस्तों यहाँ पर जो ट्रांजेक्शन है वो सक्सेसफुल हो चुका है। अब मुझे यहाँ पर पासवर्ड और यहाँ पर जो कैप्चा कोड यहाँ पर लिखा हुआ वो कैप्चा कोड यहाँ पर फिल करना है और सबमिट पर मैं क्लिक कर दूँगा और यहाँ पर मैं कंप्लीट बुकिंग पर क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मुझे यहाँ पर मैसेज आ चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मुझे मेल भी आ चुका है, ठीक है। और जो हमारा टिकट है वो लिख के आ रहा है टिकट सक्सेसफुली बुकड है। तो यहाँ पर जो टिकट है हमारा बुक हो चुका है, पी एन आर नंबर आ चुका है और यहाँ जो टिकट है वो कंफर्म हो चुका है। यहाँ पर हमको कोच एस वन में यहाँ पर सीट थर्टी थ्री लोअर बर्थ यहाँ पर हमको मिल चुकी है, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पर train ticket बुक कर सकते हैं, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपकी वीडियो पसंद है प्लीज़ लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.